Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आया, देखिए ORDER मिलेंगे तो PROFIT होगा, PROFIT होगा तो SHARE प्राइस बढ़ेगा, PROFIT होगा तो DIVIDEND मिलेगा, PROFIT होगा तभी इन्वेस्टर्स को भी फायदा होगा, ये सब चीजें होंगी। तो भैया ये चीज कि कंपनी के पास अगर कोई कंपनी काम करती है तो उसके पास कितने ऑर्डर्स हैं ये देखना बहुत जरूरी है। तो ये जो SHARE है ढाई सौ रुपये का SHARE है, बहुत कम प्राइस है। और फ्यूचर देखिए इसका, मतलब इतने ऑर्डर्स हैं फ्यूचर के लिए कि भाई फ्यूचर तो ब्राइट है। ढाई सौ रुपये का SHARE नया है मार्केट में, उसका मतलब क्या है भैया? नया मतलब अभी कुछ टाइम पहले, अभी ज़्यादा साल हुए नहीं इसको मार्केट में आए हुए, लिस्ट हुए ज़्यादा साल हुए नहीं। तो अब चलिए बात करते हैं कौन सा ये SHARE, क्या ORDER की बात चले, क्या PROFIT है, क्या ये DIVIDEND भी देता है, कितना DIVIDEND देता है, टेक्निकल लेवल पे कहाँ स्टैंड करता है, फंडामेंटल लेवल पे कहाँ स्टैंड करता है और काम के लेवल पे कहाँ स्टैंड करता है, उन सब पॉइंट्स को जानते हैं इस छोटे से वीडियो में। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फिर आप नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। सीधे लेके चलता हूं आपको इस SHARE के बारे में। ORDER की बात करते हैं सबसे पहले। कंपनी का नाम RITES, R I T E S, railway की ये कंपनी है। मिनी रत्ना गवर्नमेंट कंपनी है, इसलिए बढ़िया DIVIDEND देती है। मिनी रत्ना कंपनी है और जो भी पी एस यू कंपनीज होती है, काफ़ी कम कंपनीज ऐसी हैं जो काफ़ी अच्छा PROFIT दे रही है और बढ़िया DIVIDEND देती है। अब मिनी रत्ना कंपनी जो है schedule A public sector enterprise है ये कैटेगरी वन की, और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंडर है। और बहुत बढ़िया, अगर आप इसका ORDER BOOK देखें, ORDER BOOK की जहाँ पे हम बात कर रहे थे, अगर आप पिछले साल फाइनेंशियल ईयर अठारह से कंपेयर करें फाइनेंशियल ईयर उन्नीस, तो पहले इसकी ORDER BOOK चार हज़ार आठ सौ अठारह करोड़ की थी। वही order book financial year nineteen के अकाउंट्स में छह हज़ार एक सौ बयालीस करोड़, मतलब जबरदस्त। कंपनी ने तीन सौ प्रोजेक्ट और कॉन्ट्रैक्ट, मतलब मोर देन तीन सौ प्रोजेक्ट और कॉन्ट्रैक्ट सिक्योर किए हैं, बहुत ही बढ़िया। अब अब आप सोच रहे होंगे भैया ये कंपनी रेलवे की है और इतने ज़्यादा इसको, इसका रेवेन्यू इतनी ज़्यादा, इतनी फास्ट कैसे बढ़ रही है। एक चीज़ ध्यान दे लीजिए, इंडिया का रेलवे नेटवर्क अगर आप गूगल पे जाके सर्च करें, इंडिया का रेलवे नेटवर्क सबसे बड़ा नेटवर्क है और वहां पे काफ़ी डेवलपमेंट का अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है, मतलब अभी इतना डेवलप्ड नहीं है वो। तो इसीलिए ऐसी कंपनी जो रेलवे के लिए काम कर रही है और ऑल्दो अभी भी वो प्रॉफिटेबल है और आने वाले टाइम में उनको और ORDER मिल रहे हैं, तो ये चीज़ उनके लिए अच्छा खासा एक पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है। और उन शेयर्स पे के लिए मतलब ऐसा लगता है कि हाँ आने वाले टाइम पे वो बढ़िया कमा के देंगे, क्योंकि वो PROFIT कमाएंगे। वो इसीलिए DIVIDEND देंगे क्योंकि उनको PROFIT हो रहा है। और PROFIT क्यों हो रहा है? क्योंकि उनके पास पास काम है, ORDER BOOK है, उनके पास फ्यूचर के लिए भी दिख रहा है कि हाँ काम है, अच्छा खासा काम है, काम नहीं अच्छा खासा काम है। RITES, चलिए बात है। अब RITES अगर आप देखें, अभी कुछ टाइम पहले ही एक प्रोवाइडिंग प्रोजेक्ट में एक वर्क मिला था इसको, project management consultancy to Indian railway station development. अब देखिए रेलवे स्टेशन, अगर आप इस रेलवे स्टेशन फ्रंट पे देखें तो यहाँ पे भी काफ़ी रेलवे स्टेशन रिन्यू किए जा रहे हैं, मतलब नए तरीके से बनाए जा रहे हैं। बहुत काम है, मैं तो यही कहूँगा। इक्यावन करोड़ का ये ORDER मिला था, ये काम मिला था, और कुछ टाइम पहले दस करोड़ का एक और ORDER मिला था, उससे पहले एक सौ सैंतीस करोड़ का ORDER मिला था। इस तरीके से मल्टीपल ऑर्डर्स मिल रहे हैं। तो टोटल ORDER अभी देखिए दो हज़ार तीन सौ बीस करोड़ के टोटल ORDER, एक सौ बावन करोड़ का, तो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट मिलते जा रहे हैं RITES को। और यहाँ पे नॉर्दर्न रेलवे से इसको आठ सौ तिरपन करोड़ के टोटल काम मिला है, मॉडर्नाइज करने हैं सारे रेलवेज के स्टेशन एंड ऑल। और वहीं पे इसको एक प्रोजेक्ट और मिला था दो सौ चौरानवे करोड़ का, एक ORDER BOOK पच्चीस सौ चौरासी करोड़। तो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट ORDER BOOK है यहाँ पे, जो पिछले साल के कंपैरिजन अलग अलग आप देखें, नॉर्दर्न रेलवे, सदर्न रेलवे, हर कोई काम देगा, क्योंकि भाई रेलवे की ये कंपनी है, काम तो मिलेगा, ये गवर्नमेंट कंपनी है, फेवर भी किया जाता है। यहीं पे अब एक चीज़ मैं इसके फंडामेंटल्स आपको दिखाऊंगा। ये तो हमने करी ORDER की बात। सबसे पहले आप मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिए, पाँच हज़ार करोड़ का है, करंट प्राइस ढाई सौ के आसपास है, बुक वैल्यू एक सौ सोलह के आसपास है, पी रेशियो काफी नीचे मैं कहूंगा अंडर वैल्यूड ये SHARE है। Return on capital employed is very good, twenty three percent, return on equity सोलह परसेंट, और सेल्स ग्रोथ भी ऑसम कहूंगा मैं। DIVIDEND भी बहुत ही बढ़िया DIVIDEND देता है। डेट के मामले में जीरो डेट की कंपनी, कंपनी के ऊपर कोई डेट नहीं है। प्रोमोटर होल्डिंग बहुत जबरदस्त, क्योंकि अभी गवर्नमेंट ने कुछ ही परसेंट स्टेक इसका आउट किया है बाकी लोगों के लिए, बाकी सब गवर्नमेंट की हिस्सेदारी है। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट आप देखिए, मार्च दो हज़ार पंद्रह से हमारे पास डेटा है, देखिए कितना बढ़िया तरीके से सेल्स बढ़ रहा है और प्रॉफिट देखिए बढ़िया ग्रोथ प्रॉफिट में भी देखने को मिल रही है। तो यही अगर हम RITES की बात कर रहे हैं, RITES की अगर मैं आपको थोड़ा और डिटेल में लेके चलूँ, जैसे आज का प्राइस इसका दाव दो सौ बावन का है एन एस ई बी एस ई दोनों पे, और बहुत बढ़िया एक बाई सेंटिमेंट भी है मनी कंट्रोल डॉट कॉम पे अगर आप देखो तो। और DIVIDEND की अगर बात करते हैं, देखिए ये stock अभी कुछ टाइम पहले ही मार्केट में आया और अब तक तीन बार DIVIDEND दे चुका है। देखिए जुलाई दो हज़ार अठारह में अनाउंस किया था, दिसंबर दो हज़ार अठारह में अनाउंस किया था, फिर अभी जनवरी मार्च जनवरी मार्च दो हज़ार उन्नीस में फिर से अनाउंसमेंट किया DIVIDEND का। अब आप ये देखिए ढाई सौ रुपये का SHARE है, अब तक एक साल पूरा नहीं तीन बार DIVIDEND, चार रुपये, चार रुपये पचहत्तर पैसे, दो रुपये, चार चार आठ दो दस, ग्यारह रुपये के आसपास का DIVIDEND. तो बहुत बढ़िया, DIVIDEND के मामले में भी बहुत बढ़िया। अक्सर ये देखा जाता है कि पी एस यू मतलब गवर्नमेंट कंपनी बढ़िया DIVIDEND देती है, क्योंकि उनका एक रूल होता है जो भी वो कमाते हैं उसका थर्टी परसेंट, सपोज किसी कंपनी ने सौ करोड़ कमाए तो तीस करोड़ उनको DIVIDEND के ऊपर बांटने हैं, क्योंकि वही DIVIDEND गवर्नमेंट भी यूज करती है।
अब DIVIDEND तो आपने देख लिया, अब मैं आके इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर दिखाता हूं आपको तो आपको समझ में आ गया। देखिए छह म्यूचुअल फंड स्कीम्स है, five point three two percent इनकी होल्डिंग है। एफ आई आई इकतीस एफ I I ने one point zero seven percent holding बना रखी है और बाकी सरकारी स्टेक है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का eighty seven percent four eighty seven point four percent holding है। H D F C trustee company limited की भी इसमें होल्डिंग है, वो भी two point five eight percent. Individual investor की काफ़ी कम होल्डिंग है four point zero three percent की। तो ये आपने देखी इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न। यहीं पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसका टेक्निकल चार्ट। शेयर मार्केट में कब लिस्ट हुआ था वो देखिए। सबसे पहले ये जुलाई दो हज़ार जून जुलाई दो हज़ार अठारह में आया था, अभी एक साल कंप्लीट नहीं हुआ है। अब इस चीज को फोकस कीजिए, एक साल कंप्लीट नहीं हुआ है। जब मार्केट में आया था तो उस टाइम पे ऐसा कुछ अगर आप यहाँ पे देखें तो ऐसा कोई स्ट्रॉन्ग, मैं कहूँगा यहाँ पे मैं अभी लाइंस ड्रॉ करके दिखाता हूँ आपको क्लैरिटी होगी। ये देखिए मार्केट में जब आया था तो कोई इतना जबरदस्त उछाल नहीं आया था, लिस्टिंग गेन नहीं हुआ था, रूखा सूखा SHARE था देखिए। और फिर अगर आप यहाँ पे पैटर्न देखें इसका, एक ट्रायंगल पैटर्न बनाया और उस ट्रायंगल पैटर्न को पार करते ही SHARE ने ऐसा, मतलब ये एक सौ नब्बे रुपये एक सौ पचानवे रुपये के आसपास था, ऐसा ब्रेकआउट ब्रेकआउट आया, ऐसा ब्रेकआउट आया तो रुकने का नाम नहीं लिया। पहला स्टॉप लगा सीधे दो सौ अस्सी पार, दूसरा स्टॉप दो सौ नब्बे पार, तीसरा स्टॉप तीन सौ बीस पार। जो ये हाई बनाया इसने तीन सौ बीस का, यहाँ पे ये कंसोलिडेशन हुई, कंसोलिडेशन हुई, फिर SHARE नीचे आया, वापस गोता लगाता हुआ नीचे आया और ये लेवल था इसका रेजिस्टेंस का, जो कि जब ये स्टार्टिंग में आया था तो यहाँ के लेवल तक गया था और दोबारा यहाँ पे भी इसको थोड़ा सा रेजिस्टेंस, मतलब ये कंसोलिडेशन यहाँ पे हुआ था, यानी कि दो सौ बीस का लेवल वहां तक वापस आके गिरा। अब इस पॉइंट को ध्यान रखिए, पुराने रेजिस्टेंस यहाँ पे सपोर्ट का काम किए, देखिए गिरा यहाँ पे आके धीरे धीरे करके वापस। अगर डाउन ट्रेंड की लाइन ड्रॉ करें आप तो उसके बाद इस पॉइंट से जो हमने अप ट्रेंड की लाइन ड्रॉ करी है वो इसका सपोर्ट का काम किया और अगली बार इन्हीं लेवल से इसको सपोर्ट मिलता रहा। धीरे धीरे करके नवंबर तक SHARE, नवंबर मिड तक SHARE यहाँ पे वापस तीन सौ दस तीन सौ बीस के लेवल को पार करने चला गया। ये पॉइंट्स याद रखिए, टेक्निकल पर ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। ये प्रायर रेजिस्टेंस है, उन्हीं लेवल्स पे जाके इसी रेंज में ये गया और उसी रेंज को ये पार नहीं कर पाया और फिर से नीचे आया। तो मतलब ये तो इसकी एक तगड़ी रेंज होगी भाई जिसको ये पार नहीं कर पा रहा, एक बैरियर काइंड ऑफ। वापस गिरा SHARE, नीचे आया, बिल्कुल नीचे आया और यही ट्रेंड लाइन इसका सपोर्ट का काम था, लेकिन ये उससे पहले ही यहाँ से बाउंस बैक हो गया। अब इस बार इसने ये देखिए पुराने इस रेंज ने इसका काम किया, ये जो रेंज थी जहाँ पे पहले भी इसका सपोर्ट मिला था वहीं से इसने सपोर्ट का काम किया और SHARE में एक बढ़िया जंप देखने को मिला दो सौ साठ के आसपास से। वापस गया SHARE, वापस ऊपर गया, लेकिन अब देखिए इस बार पुराने लेवल तक हाई तक नहीं गया, लेकिन यहीं तक गया। फिर धीरे धीरे करके और नीचे आया, इस ट्रेंड लाइन के आसपास फिर सपोर्ट मिलने की कोशिश करी लेकिन सपोर्ट नहीं मिल पाया, तो बिल्कुल धड़ाम जाके गिरा, नीचे गिरा, ऊपर आया, फिर जाके देखिए कहाँ अगला सपोर्ट अब देखिए इसको कहाँ मिला।
इसका जो सपोर्ट का पॉइंट था, जो स्टार्टिंग का जो रेंज था दो सौ एक सौ नब्बे की रेंज, वहीं आके ये वापस आया दो सौ एक सौ नब्बे की रेंज। बहुत बढ़िया, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इस SHARE के लिए। अब वापस वहां से इसने बाउंस बैक करने की कोशिश जरूर की है, देखिए धीरे धीरे करके कोशिश कर रहा है बाउंस बैक करने की। ऑल्दो ये हाई जो है ये शो कर रहा है कि ये नीचे जाएगा, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि अभी ये लो भी नीचे कर रहे हैं, लेकिन अगर ये इस ट्रेंड लाइन को मेंटेन करता है तो वापस उम्मीद है इस SHARE में बाउंस बैक। अभी रिजल्ट के टाइम अगर कुछ DIVIDEND डिक्लेयर होता है तो उम्मीद है कि ये और बढ़िया कर सकता है आने वाले टाइम में, नो डाउट। और यहाँ से उम्मीद, अभी अगर आप देखें शॉर्ट टर्म में इसका डाउन ट्रेंड जरूर दिख रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में मैं कहूँगा एक बहुत बढ़िया SHARE है जो एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है, क्योंकि रेलवेज में बहुत काम बाकी है और ORDER इसी को मिल रहा है, तो फेवरेट यही है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, thank you for watching the video.